हेलो स्टुनेंट्स मैं सेलफेज दॉक्टर पंकच कुमार गुर्देव कोचिंग सेंटर लालकों अगासेबाद सबसे पहले मैं आज के वीडियो में जो आपको बताऊंगा वो कन्टिनुटी में जो पहले दो वीडियो में antenna को शेयर किया था उसी का लास पार्ट है यह तो अगर आपको पसंद आते शियर करिए गार लाइक ज़रूर करिए गाटिक और साथ के साथ सबस्क्राइब करना ना भूलें, ओके स्वेंट्स देखें, तो इसमें, कंट्यूनुटी में मैं आपको एक चीज बताता हूँ, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, नौन एसेंशल का एक कोड, ठीक है, नौन एसेंशल में मैंने को बताया था गागागा एसी टीपी अब मैं एसेंशल का आपको बताने जा रहा हूं एसेंशल के यह 12345678910 10 अमीनो एसेट्स हैं अब इनको याद कैसे करेंगे बहुत आसान है सबसे आसान देखें क्या याद करना है आपको वी आई पी हॉल में टी इस सरी के से आप इन अमीर एसेट्स के नेम इजली याद कर सकते हैं वी से वैली आई से आई से लूसीन फिनाइल एलनीन हिस्टीडीन आरजीन लाइसीन लियूसीन मेधियोनिन ट्रिप्टोफेनन ठ्रियोनिन तो इसमें बस इस बात का ध्यान रगना है कि जैसे नोने शिं यहां पर कुछ चीज़ें आपको द्यान लइन है एक दो कोस्टिंस पर सिया बनेंगे तो यह तापिक कम्प्लीट हो जाता है इसमें क्या है जैसे यह मिधियोनिन मैंने आपको बता यह उसमें सिस्टीम के साथ में यहए विधियो जो है यह अमीनो ऑसे इंपरेंट है यह ह सब्सक्राइब प्रोटीन सिंथेसिस स्टाट होता है साथ के साथ एक कोश्ण यह पर चुटी क्लास से 910 से इक पूझ पूझ लेते हैं कि पॉलिष्ट में कौनसा विटामिन नहीं होता या क्या पार्ट है जो रिमूफ कर दिया जाता है तो वो part असल में होता है क्या है वह है üzerine जो राइस होता है उसके हुपर ऊपर हस्क वाला---- पार्ट होता है उसमें लाइसीन प्रजेंट होता है अगर आफ मुसको से लाइसीन हो जाता है ठीक तो यह राइस से रेलेटेड़ हो जाता है और एक फिनाइल एलेनीन आपने पढ़ा होगा एक डिजीज होती है फिनाइल कीटोन यूरिया किसमें की अमीनो एक्सिय पास होना शुरू हो जाता है तो वह इस अमीनो एक्सिज्य। एक तो इसको ध्यान कर लेजे तो अब आपके पास में एसेंशियल का भी Tao नौन एसेंशिशल का भी code हो जाता है इसके बाद एक सबसे important part मैं आपको यहां बताऊँगा इस topic का जो अमीन एस्ट में आपको discuss किया है इसका एक बहुत important topic जो कई बार board exam में पूछा गया है और उसके लापको करना क्या है एक reaction आपको देनी है और वो topic है peptide bond bond और peptide linkage है ठीक है बहुत आसान है इसको अच्छे समझ के चलिएगा यहां पर देखिए कि peptide bond कि बनता है दो amino acid के बीच में जब दो amino acid एक दूसरे से join करते हैं तो water का loss होता है और दो में जब जुड़ जाते हैं तो जो bonding बीच में बनती है उसे हम कहते है है peptide bond पहचानेंगे कैसे बहुत सारी जगह आपको मिलेगा peptide bond जैसे कि आप polymer में जाते हैं तो polymer में भी आपको peptide bond का formation आपको मिलेगा यहां पर मैं एक example लेकर आपको बताता हूं हमने यह लिया NH2CH2COOH यह हमने लिया glycine अब ताब इसे पहचान गए होंगे बहुत एजी है सबसे छोटा amino acid यह होता है कि इसके साथ हम ले लेते हैं इससे अगला कि एलनीन यह दो amino acids हमने आप लिए एक लिया हमने glycine और एक लिया हमने एलनीन अब क्या होगा देखिए यहां से जो है और यहां से वह है तो रिमूबल हुआ किसका वाटर का तो एच और वेच का रिमूबल कर दिया हमने नहीं वाटर का लॉस हुआ अब यहां क्या बचेगा दोनों amino acid को यहां पर जॉइन कर दीजिए और आपका जो compound है यहां पर तयार हो जाता है देखिए NH2, CH2, CO और इस तरह बचेगा NH, और फिरियां CH, CH3, COH यह है यहां पर peptide bond दो amino acid के जुणने से यहां जब water molecule रिलीज होता है तो यह जो CO NH गुरूप यहां पर आया है यह peptide linkage यह peptide bond होता है अब इसमें एक बात का देहान और रखिएगा देखिए इसमें एक चीज और में बताता हूं आपको यहां पर हमने कितने amino acids को dipeptide और इसी तरीके से अगर मैं इसमें एक amino acid को और जॉइन करता हूं इसके साथ for example यहां पर मैं फिर से glycine का addition कर देता हूं इसी dipeptide में तो यहां पर भी H और OH का removal होगा अब यहां पर इसी तरीके से कि आपके molecule तो acids रहेगा कि वहां से ह और OH का removal करेंगे हम देखे बनेगा क्या NH2 CH2 CO NH CH CH3 CO और फिर यहां पर क्या आया NH और CH2 COH अब आप देखेंगे यहां पर एक peptide linkage और एक दूसरा peptide linkage यहां पर था कितने amino acid को जॉइन किया हमने यहां पर तू तो यहां पॉलेडी जॉइन थे थर्ड हमने यहां पर ले लिया तो यह जो पूरा molecule यहां पर फॉर्म हुआ है इसे कह देते हैं हम tripeptide और इसी तरीके से students जब हम पहले हमने क्या क्या दो amino acid को जॉइन क्या दो बना एक डाइप्टाइड फिर तीन amino acid को जॉइन क्या दो बना ट्राइप्टाइड इसी तरीके से जब बहुत सारे amino acid को जॉइन कर देते हैं तो एक long chain molecule का formation होता है और उसे हम क्या कहते हैं पॉली पैप्टाइड और देगे यही पॉली पैप्टाइड आगे चलके क्या बना देता है प्रोटीन तो इस बात का ध्यान रखेगा कि बिल्टिंग ब्लॉक क्या है amino acid amino acids आपर में join होकर कि क्या बना देते हैं पैप्टाइड लिंकेट के थूप डाइप्टाइड ट्राइप्टाइड पॉली पैप्टाइड और पॉली पैप्टाइड की long chain को हम क्या कह देते हैं प्रोटीन तो इस तरीके से प्रोटीन का formation यहां पर हो जाता है ठीक है तो यह दो चीजे जो मैंने आपको यहां पर बताई है इनको अच्छे से आप प्रिपेर करिएगा और फिर से मैं लास्ट में फिर से आपसे एक बार और कहता हूं कि हमारी जो वीडियो है अगर आपको अच्छी लगी हो लाइक क